हेलो बच्चों, आज हम English में चैप्टर let's speak में कॉन्वर्सेशन करेंगे। इसमें एक पोयम दी है, पोयम को हम पढ़ेंगे और समझेंगे। इस पोयम में एक बॉय है और एक गर्ल। बॉय का नेम है जॉन और गर्ल का नेम है रज़िया। जॉन ने रज़िया को बोला गुड मॉर्निंग रज़िया। रज़िया ने क्या बोला? Good morning John. जब हमें कोई गुड मॉर्निंग बोलता है तो हम रिवर्ट बैक करते हैं गुड मॉर्निंग से। तो जॉन ने कहा गुड मॉर्निंग रज़िया, रज़िया ने बोला good morning John. John, what do you see in these pictures? John ने क्या बोला रज़िया को? तुम इन पिक्चर्स में क्या देखती हो? रज़िया ने कहा आई सी, मैं देखती हूँ। क्या देखती हूँ मैं? मैंने देखा अ मैन, एक आदमी, अ फैन, एक पंखा, अ टॉल मैन, एक बड़ा आदमी। एक आदमी, एक पंखा और एक लंबा आदमी। A man, a fan, a tall man. इसके बाद इस वर्कशीट में हमें नीचे एक क्वेश्चन दिया है जिसमें लिखा है मैच the right one. सही से हमको पिक्चर्स को जो हमारे पास वर्ड लिखा है उससे मैच करना है। तो सबसे पहले हमारे पास लिखा है बॉय, तो हम किससे इसको मैच करेंगे? बॉय से। दूसरा हमें लिखा है अ फिश, तो हम इसको फिश से मैच कर देंगे। थर्ड है अ कैट, तो कैट हमारी कहाँ पर है? नीचे, तो हमने कैट को कैट से मिला दिया। अ डॉग, तो डॉग को डॉग से मिला दिया। नेक्स्ट हमारे पास दिया हुआ है कंप्लीट these spellings, आपको ये स्पेलिंग्स को कंप्लीट करना है। तो हमारे पास सबसे पहला जो वर्ड है बी डैश वाई, तो हम इसमें बीच में क्या लगाएंगे? ओ, तो क्या बन गया? B O Y boy. Second में सी डैश टी, तो यहाँ बीच में क्या लगाएंगे? ए, तो ये बन गया C A T cat. Third हमारे पास है डी डैश जी, यानी डी इसमें बीच में लगाया ओ, तो वर्ड बन गया D O G dog. Fourth है एम डैश एन, तो M A N, M A N man. Fifth word है एफ डैश एन, तो इसे कंप्लीट करेंगे F A N fan. Six word है बी डैश टी तो ये हो जाएगा बी ए टी बैट। इस तरह से हमने स्पेलिंग्स को कंप्लीट करा। तो हमारे पास फर्स्ट वर्ड क्या बना? बॉय। बॉय मीन्स लड़का। Second C A T cat, cat माने बिल्ली। Third D O G dog, dog माने कुत्ता। Fourth M A N man, man माने आदमी। Fifth F A N fan, fan माने पंखा। Six B A T bat, bat माने बल्ला। इस तरह से अब आपको ये सारी जो वर्कशीट है इसको अपनी कॉपी में करना है और इसको लर्न भी करना है। Thank.